आप तुष्टिकरण की जब बात करते हैं तो आपका इशारा मुसलमानों और यादवों से है। जब आप योगी जी ने अभी बात की थी कि ये चुनाव जो है 80 फीसदी और 20 फीसदी के का चुनाव है, तो क्या इसका मतलब मुसलमान वर्सेस हिंदू का चुनाव देख रहे हैं आप?
इस मुझे लगता है इनके बैक ऑफ द माइंड कोई वोट प्राप्त करने वाला वो रहा होगा। मैं नहीं मानता कि हिंदू और यादव इस प्रकार से गिनकर, मुस्लिम और यादव इस प्रकार, कोई वोट प्रतिशत सपा का कितना रहा, क्या रहा, इसके हिसाब से करा होगा। मुझे
पर आपको ये नहीं लगता कि चुनाव में पोलराइजेशन हो रहा है?
पोलराइजेशन जरूर हो रहा है, गरीब पोलराइज हो रहा है, सलामती फील करने वाले लोग पोलराइज हो रहे हैं। अठारह अठारह योजनाएं बीस बीस सालों की एवरेज से लंबित थी सिंचाई की, तो किसान भी पोलराइज हो रहा है। ढेर सारे किसानों को आज किसान कल्याण निधि का पैसा मिल रहा है, तेईस हजार करोड़ रुपया मिला है, तो वो पोलराइज हो रहे हैं। तो पोलराइज पोलराइजेशन तो मैं ढंग से देख रहा हूं।
पर हिंदू मुसलमान पोलराइजेशन नहीं देख रहे हैं।
देखिए, वोट देने की पैटर्न को पोलराइजेशन नाम मत दीजिए। हमारी ओर से हमने कोई कसर नहीं की। जो लाभ प्राप्त करने के लिए जिनका अधिकार था वो सभी को हमने लाभ दिया है, फायदा दिया है, irrespective of caste and community, irrespective of religion.
धर्म और जाति को आपने उसमें कभी वो नहीं।
जरा भी नहीं। प्रधानमंत्री जी की हर योजना में मैं बताता हूं, हमने उत्तर प्रदेश के अंदर एक करोड़ सड़सठ लाख माताओं को गैस दिया है। इसमें सब लोग हैं, सब लोग हैं।
जी,
दो करोड़ बासठ लाख घरों में शौचालय नहीं थे, आप कल्पना कर सकते हैं?
जी।
दो करोड़ बासठ लाख घरों की माताएं कितनी शर्म हर रोज सुबह महसूस करती हो। आज वो सम्मान के साथ अपने घर में ही जी रही। प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना का 40 लाख माताओं को फायदा हुआ है। एक करोड़ इकतालीस लाख घर ऐसे थे जिसमें यूपी में आजादी के 70 साल के बाद बिजली का लट्टू भी नहीं था, कनेक्शन ही नहीं था। एक करोड़ इकतालीस लाख घरों में बिजली पहुंचाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है। दो करोड़ अड़सठ लाख एलईडी के लट्टू बांटे गए हैं। गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत यूपी के 15 करोड़ गरीबों को दो साल से प्रति व्यक्ति पांच किलो प्रति माह हम अनाज फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं। इसके अंदर योगी जी ने दलहन को ऐड किया, तेल को ऐड किया, नमक को ऐड किया और एक संपुट बनाकर गरीबों के लिए दिया है। बयालीस लाख से ज्यादा लोगों को आवास देने का काम हुआ है। बयालीस लाख ऐसे लोग।
जी।
और हमारा संकल्प पत्र हम लेकर आए हैं, कि 2024 तक हम एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं रखेंगे जिसके पास घर नहीं होगा। स्वनिधि योजना के तहत लगभग आठ लाख अस्सी हजार स्ट्रीट वेंडर को लोन देने का काम Bharatiya Janata Party की योगी सरकार ने किया। मोदी जी ने जितनी भी योजनाएं बनाई गरीब कल्याण के लिए, देश भर के लिए बनाई,
जी,
उसको घर घर तक पहुंचाने का काम उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किया है।
आप मुझे बता रहे थे कि योगी आदित्यनाथ जी ने यूपी में जैसा काम किया और स्टेट से कहीं अच्छा है।
बहुत अच्छा।
मैं आपसे इसी रिलेटेड सवाल एक पूछना चाहता हूं। मेरे दिमाग, मैंने योगी जी से भी ये सवाल पूछा था कि सबका साथ सबका विकास बात करने वाली पार्टी, मोदी जी, मोदी जी का ये नारा है, आपका नारा है, योगी जी का नारा है, ये जब टिकट वितरण करती है तो मुसलमानों को टिकट क्यों नहीं देती? Bharatiya Janata Party का मुसलमानों से क्या रिश्ता है?
देखिए, Bharatiya Janata Party का जहां तक मुसलमानों का रिश्ते का सवाल है, सरकार का भारत के नागरिक के साथ और एक जिम्मेदार राजनीतिक दल के भारत के नागरिक के साथ होना चाहिए, वो ही रिश्ता हमारा है। मगर चुनाव में कौन वोट देता है वो भी तो देखना पड़ता है।
तो आप ये कह रहे हैं कि ये एक राजनीतिक आपकी मजबूरी है,
मजबूरी नहीं है, ये राजनीतिक शिष्टाचार है।
चुनाव जीतना भी जरूरी है, इस वजह से इस तरीके की चीजें।
निश्चित रूप से।
जी,
उसके बाद अगर उनके कल्याण में कहीं भेदभाव हो तो कोई आरोप कर सकता है। सरकार संविधान के आधार पर चलती है और सरकार जनता के वोटों से चुनकर आती है, जो देते हो उसे। तो राजनीतिक प्रतिनिधित्व तो इसके साथ ही जुड़ा हुआ है।
ये मुजफ्फरनगर और कैराना में आज भी आपको लगता है पलायन का मामला काफी बड़ा मुद्दा है? आपको लगता है कि परिस्थितियां बहुत जी,
नहीं नहीं, मुद्दा तो मुद्दा तो आज भी है, मगर अब मुद्दा ये है कि जो आए हैं वो शांति से जी रहे हैं और जाना नहीं पड़ रहा है।
तो परिस्थितियां बहुत बदली हैं पिछले पांच।
बदली है परिस्थिति। देखिए, सबसे बड़ी उपलब्धि Bharatiya Janata Party की, योगी सरकार की उपलब्धि ये है कि उत्तर प्रदेश में राजनीति का अपराधीकरण हो गया था और एडमिनिस्ट्रेशन का राजनीतिकरण हुआ था। Bharatiya Janata Party की सरकार आने के बाद, योगी आदित्यनाथ के मुख्यमंत्री बनने के बाद, आज ना राजनीति का अपराधीकरण भी है, अपराधीकरण नहीं है, और ना एडमिनिस्ट्रेशन का राजनीतिकरण है।
जी,
ये दोनों चीजों को जो नासूर थे लोकतंत्र के लिए, लोक कल्याण के लिए, दोनों चीजों को हम रिमूव करने में हम सफल हुए हैं। मोदी जी के राष्ट्रीय स्तर पर उद्भव के बाद परिवारवादी, जातिवादी और तुष्टिकरणवादी राजनीति समाप्त हो गई है और उसकी जगह politics ऑफ परफॉर्मेंस ने ली।
जो परफॉर्म करेगा जनता उसको चुनकर लाएगी। मैं आपको बताता हूं, उत्तर प्रदेश में पंद्रह साल के सपा बसपा के शासन के बाद उत्तर प्रदेश की व्यवस्था आठवें नौवें नंबर पर अर्थव्यवस्था देश में थी।
जी।
बाईस करोड़ का सूबा है, सबसे ज्यादा भूमि है, सबसे ज्यादा आबादी है, मगर अर्थव्यवस्था आठ से आठवें नौवें नंबर पर थी। बाईस करोड़ लोगों का खाना पीना रहन सहन भी गिन लो तो अर्थव्यवस्था एक नंबर पर होनी थी, मगर नहीं थी। आज पांच ही साल में आठवें नौवें स्थान पर से हम इसको देश की दूसरे नंबर की बड़ी अर्थव्यवस्था बनाए। मुझे विश्वास है दो साल के अंदर ही फिर से Bharatiya Janata Party की सरकार बनने के बाद इसको हम एक नंबर पर ले जाएंगे। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। प्रदेश का जीडीपी दस लाख नब्बे हजार करोड़ था, आज प्रदेश का जीडीपी इक्कीस लाख इकतीस हजार करोड़।
जी।
एक पांच साल के कालखंड में हमने उसको दो गुना करा है। ईज ऑफ डूइंग business में चौदहवें स्थान पर थे, आज दूसरे स्थान पर है। बेरोजगारी की दर सत्रह पॉइंट तीन प्रतिशत थी, आज चार पॉइंट एक प्रतिशत है। और लगभग लगभग एक करोड़ इकसठ लाख नौकरियों के रोजगार के नए मौके जनरेट हुए। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है भाई।
नहीं, आपने ये आंकड़े बताए तो अखिलेश जी कहते हैं कि Bharatiya Janata Party मुद्दों से भटक रही है, बात करती है तुष्टिकरण की, जबकि बात करनी चाहिए महंगाई और बेरोजगारी की।
नहीं भाई, कल देख ही ले, कल देख ही लेंगे इंटरव्यू, अखिलेश जी आंकड़ों के आधार पर इसका जवाब दे कि हम मुद्दों से भटके हैं या वो भटके हैं।
जी। महंगाई का मामला भी वो उठाते हैं।
महंगाई का मामला देखिए, कोविड के पास जो बात जो परिस्थिति हुई है, इसमें विश्व भर के अंदर महंगाई है, कुछ मात्रा में यहां पर भी है, परंतु मोदी जी ने इसको बहुत नियंत्रित करने में सफलता प्राप्त करी और एक टेम्पररी फेज है। मोदी सरकार के साढ़े सात साल का कालखंड देख लीजिए, छह साल तक महंगाई को हमने नियंत्रित कर कर रखा है। कोविड के आने के बाद वैश्विक स्थिति जो हुई है विश्व के बाजारों की, आज कोई भी चीज विश्व से आती है वो इतनी महंगी होकर आती है, इसका रिफ्लेक्शन यहां पड़ता ही है, परंतु ये टेम्पररी फेज है।
एक और मुद्दा जो इस चुनाव में कर्नाटका से होते हुए हमारे पास आ गया है वो है हिजाब का मुद्दा। क्या आप मानते हैं कि मुसलमान लड़कियों के लिए ये हिजाब का मुद्दा जायज़ मुद्दा है? क्या रिलीजियस राइट्स जो हैं वो इंस्टीट्यूशंस में, मतलब स्कूल्स में, इंस्टीट्यूशंस में इनका एक प्राथमिकता होनी चाहिए, वो ओवरराइट कर सकती हैं स्कूल?
देखिए, मेरा व्यक्तिगत मानना है
जी।
कि स्कूल के ड्रेस कोड को सभी धर्म के लोगों ने अपनाना चाहिए।
और मामला अब कोर्ट में है, कोर्ट ने अभी स्टे दिया है, कोर्ट सुनवाई कर रही है, अदालत का जो फैसला है वो सबने मानना चाहिए। देश को अल्टीमेटली संविधान के आधार पर चलाना चाहते हैं या विम्स के आधार पर चलाना, वो तय करना पड़ेगा। मेरी व्यक्तिगत मान्यता तब तक ही रहती है जब अदालत फैसला नहीं करती। एक बार अदालत फैसला करती है तो फिर मुझे भी इसको स्वीकार करना चाहिए, सबने इसको स्वीकार। परंतु मैं व्यक्तिगत रूप से मानता हूं कि स्कूल के ड्रेस कोड और स्कूल के यूनिफॉर्म के हिसाब से ही सभी बच्चों ने वहां पढ़ाई लिखाई ऊपर रखना।
उसको धर्म से ऊपर रखना चाहिए। मगर एक चीज और है कि आपको क्या इसमें कोई साजिश दिखाई देती है? कैंपस फ्रंट ऑफ इंडिया के लोग इस पे सक्रिय हैं कोई?
देखिए, ढेर सारे लोग सक्रिय हैं, मगर मैं इतना बताता हूं कि इनकी मंशा सफल नहीं होगी।
जी,
कोर्ट का जजमेंट आने के बाद देश की जनता इसको स्वीकार करेगी।
थोड़ी सी बात यूपी की राजनीति की और करना चाहूंगा। आपने जब शुरुआत की कैंपेन में यूपी यूपी के पहले तीन चरणों के पहले जब आप मैदान में आए तो आपने जयंत चौधरी की तरफ जो है बहुत डोरे डाले, दाने डाले और कहा कि वो आदमी तो अच्छे हैं मगर गलत गलत पार्टी में है, गलत गलत गठबंधन में है। क्या आज भी आप ये बात कहेंगे?
आपके पास कोई रिकॉर्डिंग है इसकी?
अच्छा, मैंने तो ये, आपने ये नहीं कहा तो आपने क्या कहा फिर?
मैंने ऐसा भी नहीं कहा, मैंने नहीं कहा।
जी।
हवा में से बातें मीडिया ने नहीं उठानी चाहिए, इतना ही।
जी,
अब जज पैक हो गया चुनाव, Bharatiya Janata Party पूर्ण बहुमत से जीतने जा रही है। मैंने इतना ही कहा था, वो गलत जगह पे चले गए।
गलत जगह। पोस्ट पोल अलायंस का कोई उनसे नहीं, मैं अभी पूछ रहा हूं कि कुछ रास्ते खुले हुए हैं।
मैंने ऐसी कोई बात कभी नहीं ना। क्वेश्चन डज नॉट अराइज। हम बहुत बड़े मार्जिन के साथ, प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाने जाए। पोस्ट पोल अलायंस किस चीज के लिए? हमारा प्री पोल अलायंस है दो पार्टियों के साथ, और हमारी परंपरा है कि हम बहुमत स्वतंत्र रूप से भी पाते हैं तो एनडीए के साथ ही हमारी सरकार में होते हैं और हमें किसी की जरूरत ही नहीं पड़ने वाली।
जी,
हम पूर्ण बहुमत के साथ, प्रचंड बहुमत के साथ जीतने वाले हैं।
कुछ लोग जो आपको छोड़कर गए, तीन मंत्री और कुछ एमएलए, उन लोगों ने इस चुनाव को दूसरा कलर देने की कोशिश की। उन्होंने कहा यह चुनाव 80-20 नहीं पचासी फीसदी वर्सेस पंद्रह फीसदी का है, बैकवर्ड वर्सेस फॉरवर्ड।
ये चुनाव में सौ प्रतिशत मतदाताओं का महत्व है, परंतु मैं मानता हूं कि जो छवि बनाई जा रही थी कि पिछड़ा समाज में बिखराव है, मैं तीन चरण में घूमकर आ रहा हूं।
जी,
मैं बताता हूं, मोदी जी की गरीब कल्याण योजनाओं ने ये पुनः चुनाव का पूरा चित्र बदल दिया है।
तो आप कह रहे हैं लॉ एंड ऑर्डर के अलावा ये बहुत बड़ा मुद्दा रहा है इस चुनाव।
दोनों मुद्दे बदले, दोनों ब-, हमारे लाभार्थियों का जो स्केल है वो चुनाव को बदलने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है।
लाभार्थी आपके जी,
और स्पष्ट दिखाई पड़ता है, सत्तर साल तक मेरे घर में किसी ने कोई सुविधा नहीं बढ़ाई। मोदी जी ने पांच लाख का कार्ड भी दे दिया, जिससे पांच लाख तक का सारा खर्चा मेरे हेल्थ का बिल आज भारत सरकार चुका रही है। ये बहुत बड़ी बात है भाई,
तो आप कह रहे हैं कि चुनाव धर्म और जात से ऊपर उठ सकता है इस बार,
उठा हुआ ही है।
तो फिर धर्म और जात की इतनी बात क्यों हो रही है? हर हर भाषण में धर्म और हर बात।
देखिए, एक ट्रेडिशन पड़ी थी कांग्रेस के जमाने से, सपा बसपा ने उसको और गहराया, कुछ बार सफल भी हुए थे पास्ट में, मगर अब मुझे लगता है धीरे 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 ये कम होता जा रहा है।
जी। अगर थोड़ा सा आंकड़ों पे एक नज़र डालें तो आप जब पिछले चुनाव में 40 प्रतिशत से ज़्यादा वोट आपको मिले थे, बाकी बीएसपी और एसपी को कुछ 22 के आसपास दोनों को वोट दोनों को वोट शेयर था। अगर इस बार अगर आप देखें तो मुसलमान का ऐसा लगता है कि बायपोलर कॉन्टेस्ट है, दो ही मतलब मुसलमान कंसोलिडेट होगा samajwadi party के साथ, साथ में उनके संग यादव भी हैं, कुछ और जातियां भी जुड़ रही हैं जैसे राजभर हो गए, जाट भी शायद थोड़ा बहुत इधर उधर छिटक सकते हैं। तो अगर आप इस पूरे समीकरण को देखें तो कुछ कुछ चित्र बदलता हुआ दिखाई देता है।
देखिए, आप, मैं तो मानता हूं हर चुनाव अलग होता है, हर चुनाव के डायनेमिक्स और इसकी गिनतियां भी अलग होती है, परंतु आप जो कह रहे हैं तो मैं इससे बाद वाले एक चुनाव में कह रहा हूं आपको। आप सत्रह का चुनाव दे, मैं उन्नीस का चुनाव में तीनों पार्टियां, चारों पार्टियां साथ में थी, क्या हुआ? हम पैंसठ सीट जीत कर आ गए
जी।
और दो सौ सतासी असेंबली में हमारा विजय हुआ।
जी।
मैं पैंसठ लोकसभा कह रहा हूं, उसको अगर असेंबली के सांचे में ढाल देते हैं तो दो सौ सतासी असेंबलियों में विजय हुआ। आप अगर सत्रह का उदाहरण देते हैं तो सत्रह में तो दो ही पार्टियां थी, कांग्रेस और सपा। उन्नीस में सपा, बसपा, कांग्रेस और आरएलडी चारों इकट्ठा हुए थे।
जी।
हम दो सौ सतासी असेंबली सीटों पर जीते थे, पैंसठ लोकसभा जीते थे। politics ऐसे नहीं चलती, वन प्लस वन टू नहीं होता, कई बार इलेवन भी हो जाता है।
जी। पर कहते हैं कि जो स्टेट का इलेक्शन अलग तरीके से लड़ा जाता है, सेंटर का, इस तरीके से आप जातियों को जोड़कर स्टेट का नंबर नहीं निकाल सकते हैं।
नहीं, देखिए, 2014, 17, 19 उत्तर प्रदेश की जनता ने एक ही रास्ते पर नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व का थप्पा लगाने का काम करा है और मुझे पूरा भरोसा है कि 22 में भी मोदी जी के नेतृत्व में हम प्रचंड बहुमत के साथ जुड़कर आएंगे और इसके साथ मोदी जी के साथ साथ इस बार योगी जी ने जो काम किया है वो भी हमारी बड़ी पूंजी बनी।